हमें अपना प्यार देने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए, आप जो अलार्म बटन है उसको आप दबाइए और जितना हो सके वीडियो को शेयर करना ना भूलिएगा।
नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति ज्योतिष दिशा सत्य की राह।
नमस्कार, श्री कृष्णा श्री राधे, बहुत स्वागत है आप सबका सुबह सुबह की पावन वेला के दिव्य कार्यक्रम ज्योतिष दिशा सत्य की राह में। आपके साथ मैं हूं आपका AstroFriend Santosh Santoshi. आधुनिकता और संस्कारों का एक महानतम संगम है हमारा एक खास दिव्य चैनल, जहां पर आपको हर एक चीज की जानकारी बहुत सटीक तरीके से मिलती है। हम आ चुके हैं इस समय गाजियाबाद में अपने यहाँ के कार्यालय में और आप लोगों का इस्तकबाल करते हैं, आप लोगों का स्वागत करते हैं। जो भी आना चाहते हैं निन्यानवे दस उनतीस अट्ठारह पचास पे आप हमको कॉल कर सकते हैं। एक और ख़ास बात है, दो दिन के लिए शॉर्ट नोटिस पे मैं फिर से लखनऊ आ रहा हूँ, जिसकी वजह से नागपुर का शेड्यूल थोड़ा सा पोस्टपोन हुआ। एक पारिवारिक आवश्यकता और बहुत अनिवार्य आवश्यकता के कारण अचानक से मुझे जाना पड़ रहा है, तो एक दिन अपना घरेलू कार्य निपटा करके और फिर लखनऊ आकर आप लोगों से भी मुलाकात कर सकता हूँ। तो चौदह, पंद्रह, सोलह, पंद्रह सोलह जुलाई में अगर आपको हमसे लखनऊ में मिलना है तो हम आपका स्वागत करते हैं। बीस पच्चीस लोग जो भी हो पाएगा वो दिनेश जी से बात आप लोग कर सकते हैं, टेक्स्ट मैसेज भी कर सकते हैं, वीडियोज़ में भी आप अपने नंबर्स ड्रॉप कर सकते हैं या फिर मेल भी कर सकते हैं हमारे मेल आईडी पर अगर आपको मिलना है, अगर फ़ोन पे रिस्पांस नहीं होता है। आज के विषय पर हम आते हैं। आज का हमारा बेहद खास विषय ये है कि अगर आप सब किसी के बहुत दूर चले जाने के कारण बहुत दुखी और क्षुब्ध हैं, बहुत परेशान हैं, जिसकी उपस्थिति आपके लिए सांसों का कार्य करता हो, ऐसे उसको, ऐसे अपने प्रिय को, ऐसे अपने प्रियतम को, ऐसे अपनी प्रियतमा को, ऐसे अपने प्यारे को, ऐसे अपने लाडले को अपने बेहद करीब लाने के लिए एक विशेष उपाय हम आपको बताएंगे, जिसका नाम हमने दिया है ब्रह्मास्त्र। एक ब्रह्मास्त्र आप तक हम पहुंचाने वाले हैं, जिस ब्रह्मास्त्र के सहारे आप उसको अपने सामने खड़ा होने के लिए, खड़ी होने के लिए मजबूर कर देंगे। शर्त बस एक है कि किसी न किसी रूप में उसका आपके साथ कोई संबंध होना अनिवार्य है, बायोलॉजिकल संबंध होना अनिवार्य है। अब जैसे अब, अब ये चाह ले कि अभी आज अभी हमारे सामने भारत के प्रधानमंत्री खड़े हो जाएं, श्री नरेंद्र भाई मोदी जी, क्या ये संभव है? <laughs> महानायक जी आ जाए, अमिताभ बच्चन जी आ जाए, हम प्रयोग कर बैठे। नहीं, कोई ना कोई बायोलॉजिकल रिलेशन में अगर कोई है तो निश्चित रूप से हमारा आज का ब्रह्मास्त्र दुनिया का सबसे प्रबलतम वशीकरणात्मक ब्रह्मास्त्र कहलाएगा। इत्तू सा बताएंगे, बहुत छोटा, बहुत प्रभावी, बहुत खिंचाव वाला और बहुत यूनिक, बहुत यूनिक प्रभावी रहेगा, शत प्रतिशत प्रभावी रहेगा। तो दुनिया का सबसे आसान वशीकरण प्रयोग आज हम आपको बताएंगे ब्रह्मास्त्र के रूप में। थोड़ा सा इंतजार करिएगा, पहले आज का पंचांग आइए जानते हैं। और हाँ, एक बात, कल वाले पंचांग में राहु काल गुलिक काल में थोड़ा सा मिस्टेक रहा, एक दिन का पूरा मिस्टेक रहा। जो चला दिया गया वो संडे का था और दिन शनिवार का था, जिसके लिए हमने प्रातःकाल जब कार्यक्रम देखा तो हमने बहुत बहुत यूनिक वे में पिन किया कमेंट और वहाँ पर हमने शनिवार का डाला। थोड़ा विलंब से रहा, ध्यान नहीं गया था, जिसके लिए हम क्षमा प्रार्थी हैं। मानवीय हैं हम लोग, तो थोड़ी बहुत गलतियाँ मानव से हो जाया करती हैं। थोड़ा आप लोग समझदारी से काम ले लिया करिएगा कभी-कभी। चलिए आज का पंचांग। आषाढ़ माह कृष्ण पक्ष दशमी तिथि, चंद्रमा मेष राशि में, अश्विन नक्षत्र सुबह सात बजकर सैंतीस मिनट तक रहेगा। उसके बाद भरणी नक्षत्र का प्रादुर्भाव हो जाएगा। योग आज धृति, तदनुसार दिनांक 8 जुलाई दिन रविवार। राहु काल शाम चार बजकर तीस मिनट से लेकर के छः बजे तक। नया और शुभ काम इसमें नहीं करना चाहिए, काम बिगड़ जाते हैं। और गुलिक काल का समय रहेगा शाम तीन बजे से लेकर चार बजकर तीस मिनट तक। हर एक काम आपके बन जाएंगे, आप जो चाहें कर सकते हैं, शुभता आपके साथ बनी रहेगी। ग्रहों की बात कर लेते हैं। सूर्य मिथुन राशि में रहेंगे, बुध राहु कर्क में, शुक्र सिंह राशि में, बृहस्पति तुला में, शनि धनु राशि में, केतु मंगल मकर राशि में, चंद्रमा मेष का।
केतु के नक्षत्र स्वामित्व में होने के कारण आज का सूर्योदय का स्वामी महादशानाथ के रूप में केतु रहेगा। शुरुआत करते हैं आप सबके पूरे दिन के सबसे बेहतरीन भविष्य फल का। सबसे पहले मेष राशि बताएंगे मेष राशि वालों के लिए, लेकिन एक बार फिर से आपको याद दिला देते हैं कि बस थोड़ी देर में हम बताने वाले हैं इस दुनिया का सबसे आसान वशीकरण ब्रह्मास्त्र। थोड़ा सा इंतजार, चमत्कार आपके सामने होगा। मेष राशि, आज आपको माता-पिता के साथ संबंधों को मधुर करना होगा। बड़ों का आशीर्वाद आपके साथ बना रहेगा। आज शिक्षा में आपका मन अच्छे से लगेगा। संतान के दायित्व की पूर्ति होगी। धन संपदा वैभव की प्राप्ति होगी। पुराना पेंडिंग पड़ा काम आपका बन जाएगा। घर में मांगलिक कार्य संपन्न हो सकता है। जमीन जायदाद का लाभ दिखाई दे रहा है। शुभ रंग बैगनी, भाग्य प्रतिशत बासठ। वृषभ राशि, हो सकता है कि आज वृषभ राशि वालों के लिए एक अलग तरह का उत्साह दिखाई दे। जो भी आपके काम रुके थे, जो भी काम आपके अधूरे थे, आज किसी मित्र की मदद से आपके काम बन जाएंगे। आज शादी की बात आगे बढ़ेगी। नौकरी आदि से थोड़े थके थके से महसूस करेंगे, लेकिन शाम को परिवार का साथ बढ़िया रिफ्रेशमेंट देगा आपको। माता पिता का साथ, सानिध्य आपके साथ बना रहेगा। आज वृषभ राशि वालों के लिए बहुत प्रभावी समय कहा जाएगा, मजबूती के साथ। काला रंग शुभ, पैंसठ प्रतिशत का भाग्य है। मिथुन राशि, किसी अपने का साथ आपके साथ जुड़ेगा। बहुत समय से आप अकेले अकेले से थे, तो आज कोई आपको दुकेला कर देगा। अपने आप को आप मजबूत पाएंगे। आज धनात्मक कार्यों की सिद्धि होगी। आज प्रसिद्ध फील करेंगे, कहीं पर अवार्डेड हो सकते हैं मिथुन राशि वाले। पब्लिक डोमेन में आपका वर्चस्व, आपका रुतबा, आपका रुआब बढ़ेगा। सोच समझ करके फैसले की घड़ी है आज। कार्य क्षेत्र में, व्यापार क्षेत्र में बहुत सावधान रहने की आवश्यकता है। बादामी रंग शुभ होगा, पचास प्रतिशत का भाग्य है। कर्क राशि, बड़बोलापन आज घातक रहेगा। राजनीति से जुड़े लोगों के लिए फायदे का सौदा रहेगा। किसी बड़ी समस्या से आज मुक्ति मिलेगी। पैतृक संपत्ति की प्राप्ति होगी। आज हो सकता है कर्क राशि वालों के लिए अपने आप पर भरोसा करने का एक अच्छा बहाना मिल जाएगा।
किसी अनजान से, किसी अजनबी से सावधान रहना है। बहुत सोच समझ करके निर्णय लेना है। उसकी कही बातों को मानने से पहले सौ बार सोचिएगा। आज कर्क राशि वालों के लिए पिता के स्वास्थ्य पर थोड़ा सा भारी संकट दिखाई देता है, ध्यान दीजिएगा। शुभ रंग सफेद, भाग्य प्रतिशत सत्तावन। सिंह राशि, क्रोध की अधिकता पर अंकुश लगाइए। संतान के प्रति अपनी जिम्मेदारियों का निर्वहन करिए। आज अपने स्वास्थ्य पर एक्स्ट्रा केयर करिएगा। बहुतों के लिए बहुत सोचा, थोड़ा अपने लिए सोचना अनिवार्य है। किसी बड़ी समस्या से बाहर निकलेंगे। अपने आप को धार्मिकता की तरफ ले जा करके अपने आप को मजबूत बना सकते हैं। इमोशनली थोड़ा सा वीक फील करेंगे। सिंह राशि वालों के लिए आज के दिन स्वास्थ्य पर भी फोकस करने का रहेगा। शुभ रंग आपके लिए पीला, भाग्य प्रतिशत इकसठ। कन्या राशि, व्यापारिक दृष्टिकोण से आज हल्का पड़ेगा दिन। हो सकता है कि सोच समझ कर लिया गया फैसला कुछ शुभ हो जाए, अन्यथा आज का दिन तो बड़ा स्ट्रगलर वाला फील कराएगा आपको। जितना हो सके अपने आप को मोटिवेट रखिएगा, आपके लिए बेहतर रहेगा। बहुत समय से जो अधूरे काम आपके थे, पेंडिंग काम आपके थे, उन समस्त कार्यों को आप प्राप्त कर सकते हैं, मजबूत बना सकते हैं। जितना हो सके कन्या राशि वालों को आज के दिन आध्यात्मिक रूप से मजबूत करने का है अपने आप को। इमोशनली वीक फील करेंगे, उस पर भी आपको फोकस करना। गुलाबी रंग शुभ, साठ प्रतिशत का भाग्य। तुला राशि, आपके लिए समय बहुत उत्तम है आज। समस्त अधूरे कामों को पूरा कर सकते हैं। रिश्ते की बात फाइनल हो सकती है। वाहन आदि का भी आज सुख और लाभ मिलेगा। वक्त मनोरंजन में बीतेगा। आर्थिक संकट आज दूर हो जाएगा। शिक्षा में रुचि रहेगी। विदेश से संबंधित कोई शुभ संदेश आपको खुश कर जाएगा। किसी अपने का साथ मिलेगा। प्रेम जो रूठा था आज मान जाएगा। नाना, प्रेम फीलिंग वाला, नाम वाला नहीं।
आज तुला राशि वालों के लिए किसी अज्ञात अनजान की मदद बहुत काम करेगी। मोटिवेटेड फील करेंगे। लाल रंग शुभ, इकहत्तर प्रतिशत का भाग्य है। वृश्चिक राशि, गुस्सा कदापि ना करिएगा। हर रिश्ते को बराबर समय देने, देना आज अनिवार्य है। बैलेंस बनाकर चलिएगा। पति पत्नी के बीच तकरार खत्म होगा। व्यापारिक दृष्टिकोण से दिन बेहतर कहा जा सकता है। उत्तम निर्णय उत्तम समय पर आप कर ही लेंगे। पैतृक संपत्ति का विवाद भाई बहनों के द्वारा सुलझा लिया जाएगा। शादी की बात आज टूट सकती है। आर्थिक रूप से अपने आप को आज स्टैंड फील करेंगे। नीला रंग शुभ, छाछठ प्रतिशत का भाग्य है। धनुराशि, शिक्षा से संबंधित आज कुछ अप्रिय समाचार आपको परेशान करेगा। हो सकता है कि आज आप थोड़ा विचलित विचलित से रहें। कुछ मित्रों का साथ ले लीजिएगा आज। यह यह एक आपके इस Astro मित्र की सलाह है। अपनी इच्छाओं की सीमा को आप आज खोल दीजिएगा, बढ़ने दीजिए। धनुराशि वालों के लिए विदेश से संबंधित सतर्क रहना होगा, कोई आपको चीट कर सकता है। हर किसी पर भरोसा मत करिएगा, आपके लिए यह घातक आदत कहलाएगा। रुपए पैसे के लेन देन में बेहद सावधान रहने की आवश्यकता है। शुभ रंग ऑरेंज, भाग्य प्रतिशत अड़सठ, सिक्सटी एट। मकर राशि, मन बहुत चंचल होगा आज, उसको रोकना होगा। रुपए पैसे को लेकर बहुत ज़्यादा विचलित न होइए, उतावले ना होइए। जितना हो सके अपने आप को मजबूत बनाइए, जितना हो सके अपने आप को एक लेवल पर लेकर जाइए। मकर राशि वालों के लिए आज के दिन यात्रा से संबंधित बहुत सावधान रहने का दिन है। खुद ड्राइव ना करें तो बेहतर है, अन्यथा आपके लिए घातक होगा। ग्रे कलर शुभ, सत्तावन प्रतिशत का भाग्य है। कुंभ राशि, आज कुंभ राशि वालों के लिए माता-पिता से जुड़ा हुआ कोई विशेष फायदा आपको होगा। आज हो सकता है कि आप अपने आप को थोड़ा सा परेशान फील करें। अगर आपकी राशि कुंभ है तो यात्रा आज आपके लिए लाभदायक रहेगी। व्यापारिक दृष्टिकोण से जितने भी निर्णय आप लेंगे वो आपके लिए पक्ष में जाएंगे। धन की कमी आज दूर हो जाएगी। कोई आपका अपना बेहद करीब आएगा, आपके साथ देगा। आज कुंभ राशि वालों के लिए पति पत्नी के बीच टकराव की स्थिति पैदा हो सकती है, ध्यान दे दीजिएगा, संभल जाएगा मामला। स्लेटी रंग शुभ, तिरसठ प्रतिशत का भाग्य है। अंतिम राशि मीन, बहुत अकेला फील करेंगे। आज ब्रेकअप की संभावनाएं बन रही हैं। थके थके से भी रहेंगे। काम का बोझ भारी पड़ सकता है। मित्रों से भी आज एक अघोषित दूरी बन सकती है। परिवार में स्थिति थोड़ा सा तनावपूर्ण रहेगा, लेकिन नियंत्रण में आप कर सकते हैं। वो बोलते हैं ना, कर्फ्यू लागू है, स्थिति तनावपूर्ण लेकिन नियंत्रण में है। एक पोएम भी मैंने इस पे पढ़ा था, कुछ किसी कवि ने बड़ा अच्छा व्यंग्य कटाक्ष लिखा था। तो आज मीन राशि वालों को अपने परिवार में स्थिति तनावपूर्ण लेकिन नियंत्रण में रखना होगा। थोड़ा घूमने टहलने जाइएगा, अपनों का साथ लीजिएगा, सब कुछ अच्छा बीतेगा। बादामी रंग शुभ है, उनहत्तर प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। तो अगर बहुत परेशान हैं आप किसी अपने के खोने की वजह से या खोने के डर की वजह से, बेटी पाँच पाँच छः छः साल दूर रहती है, माँ से अचानक से भाग जाती है, नाराज हो जाती है, बॉयफ्रेंड पा गई है, शादी कर लेती है, भोग है, मैं कितना कुरेदूं, बेटा बीबी के आने के बाद से बदल गया है, फ़ोन नहीं करता है, भाई एकदम से मतलब नहीं रखता है जब से भाभी आ गई हैं। तमाम इस प्रकार से विसंगतियां परिवार में यदा कदा पैदा हो जाती हैं। अगर कोई बायोलॉजिकल रिलेशन वाला आपसे डिस्टेंस बना लिया है, जिसके डिस्टेंस बनाने के कारण जैसे आपकी सांसें रुक गई हों, फीलिंग देखिएगा, जैसे आपकी सांसें रुक गई हों, तो मेरे मित्र आज का ये हमारा ब्रह्मास्त्र सिर्फ आपके लिए है। एक दिन में 24 घंटे में चैलेंज, चैलेंज, नो पत्थर, no nonveg, then result. और एक बात, कंडीशन सप्लाई मैं कहना नहीं भूलूंगा, कुंडली का योग भी होना चाहिए। शर्त इसलिए इसको रख देता हूं जिससे आप लोग निराश ना हो।
भाग्य में हो, मेहनत करें, सफलता मिल जाएगी। भाग्य में नहीं है, मेहनत करते रहिए, सफलता कैसे मिलेगी? तो ये हम मेहनत करवा रहे हैं, मेहनत को इजी कर रहे हैं, आपकी मेहनत को हम इजी कर रहे हैं। जैसे आपके भाग्य में पहुंचना लिखा है, आप पैदल चल रहे थे, हमने साइकिल थमा दिया। आपके भाग्य में और प्रबल था, हमने मोटरसाइकिल पकड़ा दिया। आपके भाग्य में सुपर प्रबल था, बहुत बड़ा सौभाग्य था, हमने मोटर कार पकड़ा दिया with AC. This is what the remedy is, the remedies are, this is what, यही है, समझाना चाहता हूं। अभी एक दो दिन पहले किसी ने कमेंट भी किया था, तो ये है सारी चीज़ें। अब आइए आज का हम आपको बताते हैं भाग्याक्षर, उसके बाद Success Key, और फिर दुनिया का सबसे आसान वशीकरण ब्रह्मास्त्र। भाग्याक्षर मेष व अक्षर, वृषभ सा, मिथुन चा अक्षर, कर्क दा, सिंह ना अक्षर, कन्या जा, तुला झा अक्षर, वृश्चिक ध, धनु छा अक्षर, मकर का, कुंभ री अक्षर और मीन था। ये आपका खास शुभ भाग्याक्षर है जो 24 घंटे के लिए आपको बहुत यूनिक बना देता है, बहुत खास बना देता है, बहुत विलक्षण बना देता है। यही है इसकी खासियत, इसकी खास बात यही है, इसे आप लोग समझिए। आगे बढ़ते हैं आज की Success Key. दही एक चम्मच में ले लीजिए, सर से सीधा वारिए क्लॉकवाइज दक्षिणावर्त, 3 बार, 5 बार या 7 बार, 3 5 7 आप पे छोड़ा, और किसी पौधे के नीचे, तुलसी गमला के किसी भी पौधे के नीचे रखते हुए चम्मच घर में यूज कर लीजिए और फिर निकल जाइए घर से। घर में रहना तो भी कर लीजिए नहाने के बाद। इस प्रयोग को तो बिना नहाए भी किया जा सकता है, ये इतना प्रभावी प्रयोग है। चलिए आगे बढ़ते हैं, बात कर लेते हैं आज के दिव्य ब्रह्मास्त्र की। आइए जानते हैं।
तो बहुत स्वागत है आप सबका इस खास ब्रह्मास्त्र में। मैं हूं आपके साथ आपका AstroFriend Santosh Santoshi. अगर अभी अभी आपने अपना ये कार्यक्रम, हमारा ये चैनल स्विच किया तो हम आपको बता दें कि आज के ब्रह्मास्त्र में हम आपको बताने वाले हैं कि आपके करीब लाकर खड़ा कर देगा आपका कोई भी खास जो आपसे किसी भी रूप में रूठा है उसको, कोई भी खास बायोलॉजिकल रिलेशन वाला प्रयोग आपके सामने। एक कटोरी लीजिए, किसी की भी, चांदी, स्टील, लोहा, पीतल, कांसा, तांबा, चाहे जो कटोरी, खत्म बात। गंगा जल, गुलाब जल और छोटी इलायची, चाहे छिलका सहित चाहे छिलका हटाकर सिर्फ दाने, कितने दाने जितने मर्जी, कितना बूंद जितना मर्जी, गुलाब जल, गंगा जल और तुलसी के दाने, ये डाल दीजिए। डालने के बाद अपने सामने रखिए और थोड़ा सा शहद चाट लीजिए। शहद अपनी जिह्वा पे रख के चाट लीजिए, एक चम्मच लेके चाट लीजिए शहद, हनी। शहद चाटने के बाद पानी नहीं पीना है। अब जिसे करीब लाना हो उसका नाम 108 बार दोहराइए, जिसको भी करीब लाना हो। जैसे दिनेशवा है, दिनेशवा का नाम दोहराइए, देखो हंस दिया दिनेशवा, तो उसका भी नाम आप लोग दोहरा सकते हैं, जिसको भी करीब लाना हो। लेकिन बायोलॉजिकल रिलेशन होना अनिवार्य है, कहीं ना कहीं से शारीरिक संबंध आप दोनों में रहे। जैसे हमने भाई का, बहन का, माता का, पिता का, पति का, पत्नी का, किसी का भी दिया है। अगर संबंध है तो ये प्रयोग शत प्रतिशत प्रभावी होगा, हो सकता है नहीं, बट कंडीशन सप्लाई, स्टार ऊपर स्टार बना लीजिएगा। कुंडली का योग अनिवार्य है, मैं रोक नहीं रहा हूं, करिए आप। सात ही दिन की तो बात है, सात दिन लगातार करना है और पहले दिन से आपको रिजल्ट दिख जाएगा। बहुत शुक्रिया, धन्यवाद। तो दो दिन के लिए अचानक से अटेंडम लखनऊ का शेड्यूल बना रहा हूं। आप लोगों का प्यार यूं ही बनाए रखिएगा, आप लोग ऐसे ही हमें प्यार करते रहिएगा। और दिनेश के नंबर पर कॉल करके या मैसेज डाल करके आप लोग लखनऊ का नाम लिखवा दीजिएगा। ज़्यादा नहीं, बस 20 से 25, जैसे भागलपुर में एक दिन के लिए गए थे उसी तरह से समझिए कि बस ये व्यक्तिगत काम है तो आपसे मिल भी लेंगे। बाकी नागपुर और रायपुर का थोड़ा सा डेट थोड़ा सा सरका है, उसकी जानकारी आपको कार्यालय से मिल जाया करेगी, जल्द ही आएंगे फिर भी। बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद आप लोगों का, आप लोगों के इस प्यार के लिए। ये प्यार यूं ही बनाए रखिएगा। नमस्कार, have a nice day, take care, Shri Radhe, जय जय श्री कृष्णा। हमें अपना प्यार देने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए, आप जो अलार्म बटन है उसको आप दबाइए और जितना हो सके वीडियो को शेयर करना ना भूलिएगा।